तो वैसे यहाँ पर यह रहा दोस्तों मेरे पास Samsung Galaxy Z Fold 4 smartphone और यहाँ पर यह रहा 50 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा दोस्तों, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा आपको बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों कैमरा ऐप ओपन करते हैं, एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा ये क्या काम करता है और ये क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए कैमरा ऐप ओपन करते ही सबसे पहले हमको यहाँ पर मिलता है पोर्ट्रेट मोड। इस पोर्ट्रेट मोड में आप आकर बैकग्राउंड को ब्लर करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप यहाँ पर जूम वगैरह नहीं कर सकते। यहाँ पर मैनुअल तो वन एक्स से लेकर थ्री एक्स तक है, इतना ही है। और इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके जो बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है उसकी कैपेसिटी को आप आ, कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से। इसके अलावा बैकग्राउंड के कलर को आप चेंज कर सकते हैं यहाँ पर, ये भी अच्छी बात है, तो आप इसको भी यूज़ कर लीजिए। बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं, ये सारे स्मार्टफोन में नहीं होता दोस्तों। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके जो पीछे एक और स्क्रीन है ना, ये स्क्रीन पर भी आपको दिखेगा व्यू, और जो पीछे का एक स्क्रीन है ना, इस स्क्रीन में भी आपका व्यू दिखेगा, आप फोटो ले रहे हैं तो ऐसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर अपने स्किन को स्मूथ कर सकते हैं, मतलब अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं, आपके फेस को खूबसूरत कर सकते हैं। पिंपल्स, दाग धब्बे हैं तो क्लीन दिखेंगे दोस्तों, वो फेस ब्यूटी दिखेगा आपका। आप ज़्यादा ब्यूटी करना चाहते हैं तो ज़्यादा कर सकते हैं, कम दिखना चाहिए तो कम कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके जो फोटो आप क्लिक कर रहे हैं वो फोटो का साइज़ कैसा आना चाहिए, वो फोटो का साइज़ भी आप यहाँ पर रख सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके टाइमर रख सकते हैं यहाँ पर दो सेकेंड्स और पाँच सेकेंड्स और दस सेकेंड्स। आपने दो सेकेंड कर लिया तो आप फोटो क्लिक करते वक्त में इस तरह से दो सेकंड का टाइम आएगा, उसके बाद में फ़ोटो क्लिक हो जाता है, ये देख सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देखें तो फ्लैश लाइट का फीचर आप इस पर सेट करेंगे तो फोटो लेते वक्त फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। आप ए पर सेट करेंगे तो रात में फोटो लेते वक्त में फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब आते हैं नेक्स्ट यहाँ पर फोटो मोड में। ये दोस्तों फोटो मोड है नॉर्मल मोड। आपको जब भी फोटो लेना है तो आना होगा इस फोटो मोड में, रात हो दिन हो आप इसमें फोटोज ले सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके जो पीछे स्क्रीन है ना, उस स्क्रीन में भी आप व्यू देख सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ से आपको कुछ फिल्टर्स मिलते हैं दोस्तों। यहाँ पर जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर आप फोटोज़ ले सकते हैं। और भी इसी तरह के फिल्टर्स आपको चाहिए तो डाउनलोड पर क्लिक करके और भी फिल्टर्स ले सकते हैं। अब मान लो आपको ये फिल्टर लगा लेना है, यहाँ पर एक बार उठा के बता देता हूँ, यहाँ पर ये कुछ इस तरह से फिल्टर आपको दिखते होंगे। अब मान लो आपको ये फिल्टर अच्छा लगता है तो और इसकी कैपेसिटी को आप थोड़ा कम करना चाहते हैं तो इसकी कैपेसिटी को थोड़ा कम कर सकते हैं, और ज़्यादा करना चाहिए ज़्यादा कर सकते हैं।
इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों माय फिल्टर्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर फेस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं, खूबसूरत कर सकते हैं आपके फेस को। ज़्यादा होना चाहिए खूबसूरत तो ज़्यादा कर सकते हैं, कम होना चाहिए तो कम कर सकते हैं। ये हो गया। नेक्स्ट आपके यहाँ पर मिलता है मोशन फोटो, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। आप इसको ऑन करेंगे तो फोटो क्लिक करते वक्त आप फ़ोन को हिलाएंगे तो ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया ही नहीं। दोस्तों अगर आप रनिंग में फ़ोटो ले रहे हैं तो आप इस मोशन फोटो को ऑन करके रनिंग में फ़ोटो लेना। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है नेक्स्ट, आप यहाँ से फ़ोटो का साइज भी रख सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है फिफ्टी एम पी बोलकर एक मोड मिलता है, तो इसको आप ऑन करेंगे तो जो पीछे 50 मेगा पिक्सल्स का लेंस है उस लेंस से आप फोटोस ले सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट आपके यहाँ पर मिलता है टाइमर, ये तो आपको बता चुका हूँ पोर्ट्रेट मोड में ही ये हो चुका है। इसके बाद फ्लैश का फीचर भी आपको बता चुका हूँ पोर्ट्रेट मोड में भी, इसमें भी आपको सेम ही मिलता है। दोस्तों आप यहाँ पर फोटो लेते वक्त में जूम करना चाहे तो यहाँ पर आप मैक्सिमम थर्टी एक्स तक जूम कर सकते हैं और पचास मेगा पिक्सल का आप लेंस को ऑन करेंगे तो सिक्स एक्स तक जूम यहाँ पर आप कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर वाइड एंगल भी मिलता है, ये भी अच्छी बात है। ये देख सकते हैं डॉट सिक्स पर आप क्लिक करेंगे तो ये वाइड एंगल हो जाता है। ये वाइड एंगल का मतलब क्या होता है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो चार लोग खड़े हैं यहाँ पर फोटो ले रहे हैं और यहाँ पर कैमरामैन खड़ा है और कम जगह होने की वजह से कैमरा में दो ही लोग दिख रहे हैं, पीछे हटने के लिए जगह भी नहीं है, कैमरामैन को भी पीछे हटने के लिए जगह नहीं है और इन चार लोगों को पीछे हटने के लिए भी जगह नहीं है। तो उस वक्त क्या करेंगे, डॉट सिक्स पर हम क्लिक करेंगे तो दूर चले जाएगा ऑटोमेटिक। तो चार लोग नहीं, कम जगह में पांच लोग भी दिखेंगे उसी कम जगह में। तो चलिए इसके अलावा नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर वीडियो मोड। आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो आना होगा इस वीडियो मोड में, यहाँ से आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में जूम करना चाहे तो यहाँ पर आप जूम कर सकते हैं, ट्वेल्व एक्स तक जूम कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर वाइड एंगल भी मिलता है वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में, ये भी अच्छी बात है। यहाँ पर ये रहा डॉट सिक्स। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है दोस्तों आप जो पीछे स्क्रीन है ना उसमें व्यू देख सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ से फिल्टर्स लगा सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में भी। जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर वीडियो रिकॉर्डिंग कर लीजिए। कैपेसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा माई फिल्टर्स पर क्लिक करके यहाँ पर भी आपको कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, इसको भी यूज़ कर सकते हैं। फेस पर आप क्लिक करके यहाँ से अपने फेस को ब्यूटी भी कर सकते हैं, ज़्यादा ब्यूटी करना चाहिए ज़्यादा, कम करना चाहिए कम। इसके अलावा नेक्स्ट एफ एच डी पर आप क्लिक करके एट के तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो ये बहुत ही कूल, बहुत ही तगड़ी बात है जैसे यहाँ पर एट के वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन ट्वेंटी फोर एफ पी एस है। और आप यहाँ पर फोर के कर सकते हैं सिक्सटी एफ पी एस पर, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा अल्ट्रा एच डी है थर्टी एफ पी एस पर और full H D sixty F P S और थर्टी एफ पी एस और एच डी में थर्टी एफ पी एस। ये वीडियो रिकॉर्डिंग के आपको बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर जो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उसका साइज़ रख सकते हैं। इसके अलावा ये जो हाथ है ना, ये हाथ बोलकर ऐसे दिख रहा है आपको आइकन, इसके ऊपर आप क्लिक करके इसको ऑन कर सकते हैं। ये होता है दोस्तों सुपर स्टडी।
आप इस सुपर स्टडी मोड को ऑन करके वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो आप फ़ोन को हिलाते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में, तो ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया ही नहीं। आप इस स्टडी मोड को ज़रूर ऑन करना। आप रनिंग में वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो इस सुपर स्टडी मोड को ऑन करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेना दोस्तों। इसके अलावा फ्लैश लाइट का फीचर है, आप इस पर सेट करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ही फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। ए पर सेट करेंगे तो रात में वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसके अलावा नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर अभी मोर में। मोर में आने के बाद भी यहाँ पर आपको कुछ फीचर्स मिलते हैं, तो चलिए एक एक हम देख लेते हैं। यहाँ पर है प्रो। ये प्रो मोड क्या होता है आपको मैं बताऊंगा। जैसे डीएसएलआर कैमरा में सेटिंग्स होते हैं ना, वो सारे सेटिंग्स इस प्रो मोड में आप करके फोटोज़ ले सकते हैं। यहाँ पर वाइट बैलेंस है और ऑटो फोकस है, मैनुअल फोकस और सेंटर फोकस है और मल्टी फोकस, ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा ईवी है और शटर स्पीड है, आईओएस है। आप ये सारे सेटिंग्स है ना अपने लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से कर सकते हैं। ईवी मतलब आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है तो आप इसको आ, कम कर सकते हैं, और आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत कम है तो इसको ज़्यादा कर सकते हैं, अच्छे से एडजस्ट हो जाता है। और फोकस मतलब बहुत लोग हैं तो आप मल्टी कर लेना, पूरे लोगों का वो फोकस करता है। मैनुअल करेंगे तो आपको इस तरह से टिक करके फोकस करता रहना पड़ेगा। इसके अलावा आप सेंटर करेंगे तो बीच में इतना फोकस हो जाता है। बहुत लोग हैं तो आप मल्टी कर सकते हैं। तो चलिए इसके अलावा यहाँ पर है यू डब्ल्यू, अल्ट्रा वाइड होता है ये यू डब्ल्यू का मतलब, ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर जूम करना चाहें इस प्रो मोड में तो बस टू एक्स तक जूम कर सकते हैं, ज़्यादा जूम यहाँ पर आप नहीं कर सकते हैं। और जो बैक स्क्रीन पर व्यू देख सकते हैं और यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट में वगैरह कलर्स आप चेंज कर सकते हैं। फोटो ले रहे हैं ना आप, इस तरह से फ़ोन को पकड़ कर आप कलर्स वगैरह चेंज कर लीजिए, एडजस्ट कर लीजिए, कॉन्ट्रास्ट में वगैरह ला सकते हैं। और फोटो का साइज़ रख सकते हैं यहाँ पर, और इस पर आप क्लिक करके टाइमर सेट कर सकते हैं। और चलिए दोस्तों वापस से भी आते हैं भी मोर में आने के बाद नेक्स्ट देखते हैं। आपको यहाँ पर मिलता है प्रो वीडियो, मतलब ये जो डीएसएलआर कैमरा के सारे सेटिंग्स जो बताया ना मैं आपको फोटो मोड में, आप वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए भी इन डीएसएलआर कैमरा के सारे सेटिंग्स यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक्स्ट्रा चीज़ एक और ये है माइक। आप माइक है ना वो आप यूज़ कर सकते हैं। फ्रंट का माइक यूज़ करना चाहिए, फ्रंट का माइक और ओ एम एन आई ये आप यूज़ कर सकते हैं, और U S B rear mic और यू एस बी माइक और Bluetooth mic, beauty mix mic, ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर माइक की रिगार्डिंग कर सकते हैं, आप जैसे माइक यूज़ करना चाहते हैं इसमें। तो चलिए वापस से आते हैं, ये सारे सेटिंग्स है ना आपको बता चुका हूँ प्रो मोड में ही, फोटो मोड में ही, वही आप सारे सेटिंग्स करके वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वीडियो क्वालिटी सेलेक्ट करने वाला फीचर मिलता है एट के तक, यहाँ पर भी आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं इस प्रो मोड में। तो चलिए वापस से मोड में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है सिंगल टेक। इस सिंगल टेक में आप आकर इस शूटर बटन पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारे फ़ोटो वो क्लिक हो जाते हैं। तो बाद में आप इसको बंद करके यहाँ पर आएंगे, सिंगल टेक मतलब जो आप फ़ोटो लिया है वहाँ पर आएंगे तो बहुत सारे आपको फ़ोटोज़ मिलते हैं दोस्तों। जो फ़ोटो आपको अच्छा लगता है वो फ़ोटो है ना आप सेव कर सकते हैं। वापस से मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है नाइट। इस नाइट मोड में आप आकर रात में फ़ोटोज़ ले सकते हैं। आपको रात में फ़ोटोज़ लेना है तो आपको आना होगा इस नाइट मोड में। आप यहाँ पर जूम करना चाहिए तो आप यहाँ पर टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं और आपको यहाँ पर वाइड एंगल भी मिलता है, ये भी अच्छी बात है। और बैक स्क्रीन व्यू देख सकते हैं और फोटो का साइज़ आप रख सकते हैं यहाँ पर और टाइमर भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा नेक्स्ट आते हैं अभी यहाँ पर बैक आकर मोर में आते हैं। आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है पैनोरमा। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो बहुत ही बड़ा प्लेस है, आप पूरे प्लेस को एक ही फोटो में लेना चाहते हैं तो आपको आना होगा इस पैनोरमा में। आकर शूटर बटन पर क्लिक करके धीरे धीरे आपको पूरा प्लेस इस तरह से बता देना है तो पूरा प्लेस एक ही फोटो में आ जाता है। मतलब आप बड़े प्लेस को एक ही फोटो में ले सकते हैं इस पैनोरमा की मदद से। इसके अलावा आपको सुपर स्लोमो भी मिलता है, यहाँ से आप सुपर स्लोमो की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एडिटिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ से आप डायरेक्ट कर सकते हैं। वापस ही मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है स्लो मोशन की भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वो जो पिछले वाला था वो सुपर स्लो था, ये स्लो मोशन है, ये यूज़ कर सकते हैं। वापस से मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है हाइपर लैप्स। इसमें आप आकर अभी पिछले बार जो फीचर दो आपको बता दिया मैं, दो फीचर वो स्लो मोशन के थे ये, लेकिन ये फास्ट मोशन के हैं दोस्तों। यहाँ पर आप इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो एकदम स्पीड रिकॉर्डिंग होगा दोस्तों आपका वीडियो, मतलब वो फास्ट फॉरवर्ड आप कह सकते हैं इसको आसानी के लिए ये यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर जूम कर सकते हैं टेन एक्स मतलब थ्री एक्स तक। वापस से आते हैं मोर में, आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है पोर्ट्रेट वीडियो, मतलब आप बैकग्राउंड को ब्लर करके वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, फोटो इतना ही नहीं वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं आप बैकग्राउंड को ब्लर करके, ये भी अच्छी बात है। आप थ्री एक्स तक जूम कर सकते हैं, वाइड एंगल वगैरह इसमें नहीं है। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके अपने स्किन को स्मूथ कर सकते हैं, मतलब फेस को ब्यूटी कर सकते हैं। इसके अलावा फ्लैश का फीचर है, ये सारे फीचर्स आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। और इसके अलावा यहाँ पर इसी पोर्ट्रेट वीडियो में ही आप इस पर क्लिक करके बैकग्राउंड के ब्लर के ऑपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं और कलर भी चेंज कर सकते हैं बैकग्राउंड के कलर को, और यहाँ पर एक इफेक्ट मिलता है, और ये भी अच्छी बात है, ये यूज़ कर लीजिए दोस्तों। यहाँ पर वापस से आते हैं दोस्तों मोर में, आने के बाद देखते हैं और क्या है। यहाँ पर डायरेक्टर व्यू, आप फ्रंट और रियर दोनों कैमरा से एक साथ वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं इसको ऑन करके। तो चलिए आते हैं अभी फोटो मोड में। अगर आपके यहाँ पर दिखता होगा सेटिंग का आइकन, इस सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके आना होगा सेटिंग में, और यहाँ पर स्वाइप शूटर बटन टू, मतलब आप यहाँ पर क्रिएट जिफ कर सकते हैं। अब मान लो आप फोटो मोड में रहकर इस शूटर बटन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये पंद्रह सेकंड का एक शॉर्ट एक जिफ क्रिएट हो जाता है दोस्तों। इसके अलावा आते हैं वापस इस सेटिंग में, आने के बाद देखते हैं और क्या है, और पिक्चर फॉर्मेट भी आप यहाँ पर रख सकते हैं, इसको ऑन कर लेना। और बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है सेल्फी कलर टून भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, और वीडियो स्टेबलाइजेशन को ऑन कर लेना। एडवांस रिकॉर्ड ऑप्शंस इस सेटिंग में आप आकर H D R ten plus videos को भी ऑन कर लेना दोस्तों। तो चलिए बैक आते हैं, आपको यहाँ पर मिलता है ट्रैकिंग ऑटो फोकस, इसको भी ऑन कर लेना। ग्रिड लेंस इसको भी ऑन कर लेना। आप कैमरा ऐप ओपन करेंगे तो आपको हैशटैग की तरह लाइंस दिखेंगे। इसके अलावा लोकेशन टैग्स को आप ऑन करना चाहिए ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा शूटिंग मेथड्स आपको इस सेटिंग में आना है। प्रेस वॉल्यूम की टू, यहाँ पर अब मान लो आप कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो टेक पिक्चर और रिकॉर्ड वीडियो आप इस पर सेट करके रखा है तो आप वीडियो मोड में है तो वीडियो रिकॉर्डिंग होगा, फोटो मोड में है तो फोटो क्लिक हो जाता है। और शो पालम आप इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप फ्रंट कैमरा ओपन करके इस तरह से हाथ बताएंगे तो ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है दोस्तों। तो चलिए आते हैं बैक। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग्स टू कीप, आपको इस सेटिंग में आकर इन सारे सेटिंग्स को ऑन कर लेना। तो चलिए और बैक आने के बाद आपको वाइब्रेशन फीडबैक ये यूज़ करना चाहिए, यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो ये उतना खास फीचर तो नहीं है। तो ये थे दोस्तों इसी Samsung Galaxy Z Fold 4 smartphone की कुछ कैमरा के सेटिंग्स। आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, फेल कर दिया है सेटिंग्स, तो आपको क्या करना है, रिसेट सेटिंग्स पर क्लिक करके रिसेट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे नया फोन लेने के बाद में जैसी सेटिंग्स थी सारे सेटिंग्स उसी तरह हो जाएंगे। तो ये थे दोस्तों इसी Samsung Galaxy Z Fold 4 smartphone की कुछ कैमरा की सेटिंग्स। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks interesting hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं और उसी वीडियो में आपको मैंने यहाँ पर जो पंच होल में लाइटिंग दिख रही है ना, ये कैसे सेट करें मैंने बताया है। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी और एंड स्क्रीन में भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी 2 सेकंड के बाद में।